सभी लोगों के मन में किसी न किसी कोई एक देवी देवता के प्रति एक विशेष लगाव होता है, एक विशेष भाव होता है कि हम इनके आगे अपनी बात कहते हैं, अपनी मनोकामना रखते हैं और हमारी मनोकामना पूर्ण होती है। आपने देखा होगा कि जब कभी भी जीवन में परेशानियां आती हैं, मुश्किलें आती हैं, चाहे संतान को लेकर, विवाह को लेकर, कारोबार को लेकर या कोई अन्य परेशानी हो, तो वो अपने जो जिसमें उनकी आस्था होती है उस विशेष देवी देवता के आगे एक मन्नत मानते हैं कि हमारा ये काम पूरा हो जाए तो हम आ, कुछ वायदा करते हैं, संकल्प लेते हैं कि हम ये करेंगे, तब आप हमारी मनोकामना पूर्ण कर देंगे तो हम ये ज़रूर करेंगे। और जब उनकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है तो वो वाकई ही ये अपने यथाशक्ति उस कार्य को करते हैं, ईश्वर को धन्यवाद देने आते हैं। अगर मैं उदाहरण स्वरूप आपको कहूँ कि जब बच्चों के विवाह में देरी हो रही होती है तो माता-पिता या बच्चे खुद किसी ना किसी देवी देवता के यहाँ जाते हैं, जैसे वैष्णो देवी के जाते हैं या बालाजी महाराज के यहाँ जाते हैं या गणपति भगवान के मंदिरों में जाते हैं, कृष्ण भगवान के मंदिरों में जाते हैं। वहाँ जाके उनसे कहते हैं कि हम अगर हमारी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी तो हम यहाँ पर वापस जोड़े के साथ आएंगे और आपका धन्यवाद करके जाएंगे, हम ये ये चीज़ें अर्पित आपको करेंगे। तब उनके मनोकामना पूर्ण होती है। आपने भी देखा होगा बहुत सारे जोड़े, विवाहित जोड़े जो न्यू मैरिड कपल होते हैं वो वहाँ पर पहुँचते हैं और पहुँचकर ईश्वर की को धन्यवाद देते हैं, यानी कि वो अपनी जो बात उनके मुंह से निकलती है वो पूरी करके आते हैं वहाँ पर। उसी प्रकार का आज एक उपाय आपको बताने वाली, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। 26 जुलाई को यानी कि कल की तारीख में जो बुध अष्टमी पड़ रही है, बुधवार का दिन है और अष्टमी है। अष्टमी जो है वो माँ दुर्गा को अर्पित है, यानी कि माता रानी को अर्पित है। और बुध होने के साथ ही बुधवार जो है वो बुध देव जो है वो गणपति भगवान के कारक हैं, यानी कि गणपति भगवान को अर्पित है। अब आप इस उपाय को मैं तो कहूँगी कि माता पिता करें चाहे बच्चे करें, इनमें से कोई भी कर ले इस उपाय को। उपाय बहुत आसान है, आपको करने में कहीं भी कोई परेशानी नहीं आएगी, घर पर ही कर सकते हैं आप इस उपाय को। लेकिन करना भी किस प्रकार से होगा कि बुध अष्टमी के दिन आप क्या करिएगा कि सुबह नहा धो के आप इस बुध अष्टमी को ना कर पाएँ तो आगे कर सकते हैं, अन्यथा आप किसी बुधवार को भी कर सकते हैं। और मैं तो कहूँगी अब अगर आप इस बुध अष्टमी को करते हैं जो कि सावन के महीने में है और फिर वो भी अधिक मास में आई है, तो ये बहुत महत्व रखती है, बहुत विशेष है ये बुध अष्टमी। इस पर कर लीजिए इस उपाय को, बहुत जल्द आपको इसका रिजल्ट मिलेंगे, बहुत आपको जल्दी इसके परिणाम देखने को मिलेंगे। सबसे पहले कहूँगी सुबह नहा धो के जब बैठें तो अगर आपके घर में हरे रंग के गणपति बप्पा हैं फिर तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि कई बार बहुत सारे धातुओं में या कांच के या किसी मिट्टी के, चीनी मिट्टी के हरे रंग के गणपति बप्पा भी मिलते हैं। अगर आपके घर में हैं तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा कोई बात नहीं, एक छोटा सा हरा कपड़ा लीजिएगा और जो भी गणपति भगवान आपके घर में हैं उनको ओढ़ा दीजिएगा। ओढ़ाने के बाद उनके सामने लेके बैठिएगा। दो मुट्ठी से लेकर एक कटोरी तक मूंग की दाल, साबुत मूंग की दाल, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, साबुत मूंग की दाल ले लीजिए। उसके ऊपर लीजिए एक गुड़ का टुकड़ा, बड़ा पीस लीजिए थोड़ा सा, बिल्कुल छोटा मत लीजिए। और लीजिए दो हल्दी की गांठ जो आपके मोली के धागे से बंधी हुई होनी चाहिए। मोली का धागा जो होता है उससे दोनों गांठ को एक साथ बांध लीजिए। बांधने के बाद अब ये जो आपकी कटोरी दाल की है और इसमें जो गुड़ रखा हुआ है और दोनों हल्दी की गांठ रखी हुई हैं। देखिए, मैं बीच में आपको सॉरी एक बात कहना चाह रही हूँ कि ये जो आपके सामने मंत्र आ रहे हैं ये आपकी राशि के अनुसार मंत्र है। आप यहाँ से अपनी राशि के अनुसार मंत्र भी ले सकते हैं और उसी मंत्र का अगर आप जाप करते हैं आप अपनी राशि के अनुसार तो आपको अन्य मंत्रों की बजाय बहुत जल्दी बेनिफिट देखने को मिलेंगे, बहुत जल्द आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। आप ये भी कर सकते हैं। अब मैं मेरी बात पर वापस आ जाती हूँ कि हमें एक कटोरी मूंग की दाल चाहिए, दो मुट्ठी से लेकर एक कटोरी, यानी कि दो मुट्ठी ले लें बस, उसके बाद से फिर कितनी भी ज़्यादा लें, यानी कि एक कटोरी तक ले सकते हैं। एक गुड़ का टुकड़ा उसके ऊपर रखें और दो हल्दी की गांठ अमोली से बांधकर उसके ऊपर रखें। अब इसको रखने के बाद देखिए, बेटा बेटी अगर घर पर हैं तो फिर तो उनका उतारा कर लीजिए, सिर से पाँव तक उनके ग्यारह बार उतारा कर लीजिए अगर वो हैं घर में तो। और अगर बेटा बेटी घर में नहीं है, माने अगर बेटा बेटी खुद कर रहे हैं तो अपनी मदर को कह सकते हैं, वो उतारा करके दे सकती है, या कोई और घर का मेंबर उतारा करके दे सकता है। और अगर बेटा बेटी घर पर ना हो तो फिर आप इसको कटोरी को पूरी को लेके बच्चों की फ़ोटो हो तो उसके ऊपर से ग्यारह बार से उतार लीजिए। अब अपने पूजा घर में इस कटोरी को गणपति भगवान के आगे रखें। गणपति भगवान के आगे रखने के बाद अपनी मनोकामना बोलें उनके आगे, बच्चों के शीघ्र विवाह की कामना करें, विनती करें, प्रार्थना करें, बहुत संपूर्ण भाव से करें। विघ्नहर्ता गणपति भगवान उसी वक्त सुनते हैं। बच्चों के विवाह की जितनी भी विघ्न बाधाएँ हैं वो तुरंत दूर करते हैं। इसके साथ ही उनके सामने मंत्रों का जाप करें। जैसे कि मैंने अभी पीछे कहा था कि आप अपनी राशि के अनुसार मंत्र का जाप भी कर सकते हैं और दो मंत्र आगे दे रही हूँ, उनमें से भी कोई एक मंत्र आप जाप कर सकते हैं। कुछ नहीं आता हो तो श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः आप बोल सकते हैं। अब जैसे ही आपकी सारी पूजा समाप्त हो जाए, आप मंत्रों का जाप, आरती वगैरह सब कुछ कर लें, उसके बाद से कुछ देर बाद यानी कि घंटा दो घंटा ठहर कर आप इस कटोरी को उठाकर गणेश जी का मंदिर हो, भोलेनाथ का मंदिर हो, मंदिर कोई भी हो, उसमें ले जाके अर्पित करके आ जाएं। यानी कि कटोरी तो वापस ले आएँ और सामग्री जो है इसकी वो वहाँ पर अर्पित करके आएँ। ये सामग्री जो आप हल्दी की गांठ, गुड़ और मूंग की दाल जब अर्पित करने जाएं आप, वहाँ पर जिस भी मंदिर में जाएंगे गणपति भगवान की मूर्ति वहाँ होती ही है। उनके आगे खड़े रह के बच्चों के शीघ्र विवाह की कामना की प्रार्थना करें और एक संकल्प लें उनके आगे कि हम रोज़ाना एक मुट्ठी मूंग की दाल जो होती है, साबुत मूंग भिगो कर पक्षियों को ज़रूर डालेंगे या फिर गोवंश को खिलाएंगे। रोज़ाना आप इस संकल्प के साथ उनके आगे विनती प्रार्थना करें और उसी दिन से ही, यानी कि बुध अष्टमी के दिन से ही एक मुट्ठी मूंग भिगोकर घंटे दो घंटे बाद आप पक्षियों को डालें या रोटी में रख के गोवंश को खिला दें। ये करें और रोज़ाना करें इस काम को। या आप मंदिर में गणपति भगवान के आगे ये भी संकल्प लेके आ सकते हैं कि हमारी जब मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, यानी कि बच्चों का शीघ्र विवाह हो जाएगा या बच्चे खुद कह रहे हैं तो हमारी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, तो हम अपनी यथाशक्ति एक किलो, सवा किलो, दो किलो, ग्यारह किलो, पाँच किलो, कितना भी मूंग की दाल पशु पक्षियों जानवरों को खिलाएंगे और आपको धन्यवाद भी करने आएंगे। तो जब आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाए तो आपने जो मन्नत मानी हो उसको भी पूरा कीजिए। यानी जितनी मन्नत मानी हो उतनी मूंग की दाल जीव जानवरों को खिलाएं और उसके साथ ही नवविवाहित जोड़ा गणपति भगवान के मंदिर में जाके धन्यवाद भी करके आए। आप देखेंगे कि आपकी तुरंत मनोकामना पूर्ण होगी, शीघ्र बच्चों के विवाह योग बनेंगे और आप सोच नहीं पाएंगे, विश्वास नहीं कर पाएंगे कितनी जल्दी बनेंगे। क्योंकि मनुष्यों की बजाय अगर आप बेजुबान जानवरों के लिए कुछ करते हैं तो प्रभु आपकी बहुत और बहुत जल्द सुनते हैं विनती प्रार्थना। शीघ्र बच्चों के विवाह होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय गणपति बप्पा जरूर लिखें। Thanks for watching.